वेरी गुड आफ्टरनून टू एवरिवान दस साइट पूचाव गुपता और वाचिंग माई चैनल तो सबसे पहली चीज आज जैसे कि संडे है तो संडे को हम पढ़ाई से हटके कुछ नया करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि आपको कुछ पढ़ाई के साथ साथ कुछ एक् चैनल शुरू हुआ था तभी मैंने कहा था कि धीरे धीरे हम इन चीजों इस चानल पर नहीं चीजों को भी एक्सप्रोर करेंगे सो दार हर कोई जाने हम अपनी स्टडी से रिलेटे हमें बेसिक फैक्स भी पता होने चाहिए हर जगा दे तो चलिए हमें लाहॉल किया किन न माचल से बाहर है आविवड़ी वंस तो एक्सप्रोर नीजी थिंग्स तो एक्सप्लोर कामनेस्टू एक्सप्लोर इस कोई जाना चाहता एक तो लग्ड़ा को बहुत तो यह ऐसी क्या चीजे जो सबसे ज़्यादा उसको एसको एक्सप्सक्राइट करेंगी ऐसी कौसी जो सबसे जदा इंट्रास्टिंग है तो जो भी ये चानल देख रहा है मेरे उन से रिक्वेस्ट है कि इस चानल पर बनिये सब्सक्राइब कीजे लाइक कीजे शेयर कीजे क्योंकि हर संडे आपके साथ एक नई डिस्टिनेशन को एक्स्प्लोर भी किया जाएगा और इसके ब सब्सक्राइब केंडरी शासित परदेश तो आज गवर्मेंट आज क्योंकि है यहां पर लाइफ बहुत कम है लाइफ इंडिसेंस की लोग बहुत कम रहते हैं तो यह जो लद्दाख है यहां पर प्रॉपरली एक कह सकते हैं एक अच्छी तरह से सटप्स बनाने के लिए न नहीं डॉपमेंट कर लिये ता कि लद्दाख को भी आगे लाया जा सके लद्दाख को आगे लाने के लिए इसका मतलत है यहां पर कुछ ऐसा चीजहें जिनको हम एकस्प्रॉर करते हैं तो चलिए करते हैं एकस्प्लोर की आज इसमें है क्या आप कई लोगों बता होगा कि लद्दाक में क्या है चलिया हम भी इसमें शुरू करते हैं तो बेसिक फैक्स हैं सबसे पहला फैक्स अबाउट ले इन लद्दाक इंट्रस्टिंग भी है इंपॉर्टेंट भी है और शॉकिंग भी है तो सबसे पहली चीज़ यहां पे हाइस रेजिडेंशिल पॉइंट ऑफ सच हुमन सेटल्मेंट आप सिर्फ सुन लीजे कि क्या है कहते हैं कि इस जगा का सबसे उंचा पॉइंट जहां पे लोग रहते हैं वो कौन सी जगा है सुरू और जहांसकर वैली सुरू आपको बता है लड़ाख लाइजन जहांसकर वैली जहांसकर जो तिबत और तिबत को जोड़ता है ठीक है लड़ाख और तिबत को भी जोड़ता है तो यह जो आपका हाईएस रिजिडेंशिल पॉइंट है हुमन सेटल जहां पे लोग आज भी रहते हैं यह पिक्चर में देखा है तो यह कौन सी है यह एक ऐसा भाग है जो एरिया सुरू वैली और जहांसकर वैली के बीच में ठीक है जो हिमाल्या और जहांसकर रिंजिस से कवर्ड है क्योंकि स्नो ही है विंटर एरिया है तो सबसे पहली चीज़ कि ऐसी कौन सी जगाए है इतने ज़्यादा इन्हाबिटेशन नहीं है सबसे ज़्यादा इन्हाबिटेट कौन सा एरिया रैंग्डम जो कि कितनी हाइप पर 4400 मिटर की हाइप में और जहांसकर का गेटवे कौन से है पैंसिला इस दे गेटवे औफ जहांसकर तो यह इंडिया की सबसे उंची हाईस स इस सद्र देस तो वह की सुरू और जहांसकर वाली का जहांसकर वैली का गेटवे हैं पैंसिला इगर जिसको यह लगता है कि यह इंग्लेश मैं to English में है कि आप को से इंडिया किया जा रहा है पैंसिला और सबसे अच्छी चीज क्या है यहां पर कि इसमें एक inhabited area भी है जो अभी तक सटर नहीं हुआ है highest है that is called random और यह random जो है यह कितनी उच्छाई पर 4400 मीटर्स की उच्छाई पर है तो सबसे उच्छी जगा सबसे उच्छी वैली कौन सी है सबसे लगदाख की सबसे उच्छी वैली के हैं सुरू और जहांसकर जो की area है और यह हिमाल्या जहांसकर रेंजिस से कवर्ड है पहला point that is the highest residential area पता होना चाहिए कौन सा है then highest bridge world का सबसे उच्छा bridge कौन सा है तो यह है आपका लगदाख का bridge लगदाख का है बेले bridge इसको क्या पुलते हैं इसमें सबसे और एक interesting fact कि वर्ड का सबसे उच्छा bridges बेले bridge जिसको army ने बनाया था कब बनाया था 1982 में कितना मिटर लंबा है तीस मिटर लंबा है और यह भी किसके बीच में आता है सुरू और दरास रीवर्स जो हैं वहाँ पे जहांस का रीवर्स ही हैं यह हिमालेन माउंटेंस इनको connect करता है ब्रिज मेड अफ लिटर स्टील यह स्पेशल स्टील है जो कि आर्मी द्वारा यह ब्रिज बनाया गया है और यह किसके लिए जुरूर यह मिल्ट्री अप्लिकेशन क्योंकि आपको पता है लद्दाक में हमारी सारी security forces रहती है तो उन security forces के लिए यह connection बनाया गया है ताकि यहां से वह हमारे तिबबत की बॉंडरी को बचा सके ठीक है चाइना से हमें बचा सके तो लद्दाक का जो एरिया है that is called built by India army in ले लद्दाक ठीक है और यह सरा किसने बनाया सबसे उंचा ब्रिज बेले ब्रिज है तो वह 1982 में बनाया 30 मिटर लॉंग है और यह सुरू और द्रास वीवर्स के बीच में तो यह याद अगना है कि यहां का इस ब्रिज की खास बात कि यह स्टील का बनाया लेटर स्टील का बनाया और बेसिकली फॉर्द मिल्ट्री अप्लिकेशन तो सेकिंड पॉइंट यह आपको अहां पर जाकर लद्दाक से जब आप एंटर करते जिए देखना इंगा सबसे उच्छा स्पींट ट्लिश कोब जैंडर तक के और सबसे उच्छा देखा जाये इंडियन एस्ट्राओon एकल ओप्जॉवेट जो है सबसे उची वह कहां पर हैं हानल पर ए ठीक हैर सबसे सबसे घुट हायएस अब अभी कॉंसा है सबसे बड़ आप लिटाक आप किया है इस टेलिस्कॉप से अब ख्लेर सस्काय क्या सकते हो जब भी कोई लग्णाय जाएगा इस टेलिस्कोप क kritु अब अब क्लियर्स क्या रेख सकते हो कि लग्या यहां फेंटर सह describing और अब आपको यहां पर धुंदला नहीं दिखेगा इस इस फ्री फ्रॉम जितनी भी अर्बन सिटीज हैं वहां से यहां पर पॉल्यूशन बहुत कम है क्लीन है हवा संडी है हवा ठंडी है और यहां पर इस टेलिस्कोप के थ्रू हमारी जो अकाश गंगा गैलेक्सी है उसकी आप पूरा विजन कर सकते हो इवन आप पैंगॉंग लेक की भी क्लियर स्काय पिक्चर भी ले सकते हो आप ठीक है तो यहां पर इसको बोल सकते हैं कि जैसे इस पिक्चर में दिखाया गया है कि आप यहां से क्लियर स्काय तो जब भी लद्दाग जाओ इस टेलिसकोप के थूरू रात का विजन जरूर देखे कि जैसे अगर हम इस दुनिया में देखें तो जहां पर भी देखो पॉलिशन इतना क्लियर है कि वहां पर लाइट जो स्टार्स की लाइट वो भी तनी एफेक्टिव करते हैं कि रात को आप क्लियर स्काय देख सकते हो और यह सबसे जाता नुब्रा वैली में भी जुरूर है ठीक है तो सबसे पहली चीज़ आन आटिट्यूड ऑफ 4500 मिटर इंडियन अस्ट्रॉमिकल अब्जर्वेटरी कहां पर है हानल में यह सेकिंड हाइस टेलेस्कोप है वर्ल्ड का दूसरा उंचा टेलेस्कोप कहां पर है लदाख में तो अभी आपने देखा है कि गवर्मेंट ने लदाख में एक सबसे उंचा मुबाइल ठेटर भी बनाया ठीक है त यह चीज बिया ठीक है नेक्स पॉइंट है आपका 것 बिखिशेर स्थक्र झात त एक यह बच्चा सबसे हांपने लदाख यह संबिन हम यह देखिक है थिक है है तो लदाख को क्योंकि अद्र है ज़्रा इसर्ट पाईय को अछिए हां पर को यह भी करते हैधा कि अ लगे मोब स्भाइब को में घ्रिए यहां पर लगजस्थान जाते हँ तो जब 됐े ही यहां पर हम्हें हम हम आप कैमल इसमें यहां जाते हैं हैं Twin Hampt Camels जो particularly ठंडे इलाके में रहते हैं तो ऐसी विराइटी लदाख में मिलती है इसको बोलते हैं बेक्ट्रेन Camels Species इसका नाम क्या है कि आपको वहाँ पे बेक्ट्रेन Camels Species मिलेंगी कहां पे नुबरा वैली को वैली आफ फ्लास भी कहते हैं इसको डुमरा भी कहते हैं इस वैली का लोकल पीपल वहाँ पे डुमरा गहते हैं इसको नुबरा वैली को और वैसे यह क्या है वैली आफ फ्लास यह तीन आम मतले यह ऐसा एरिया है जो कि ट्राय आम्ड वैली है मतले तीनों इसमें इसको कौन करता है नुब्रा और शॉख रिवर्स नुब्रा और शॉख रिवर्स की ट्रिब्यूटरी जा बड़ा ब्रिज देखा तेलिस्कोप भी एक्सप्लोर करो और जाकर वहां पे इनहाबिटेड एरिया इसको भी देखे अब आता है अगर आप डेज़ें क्यों नुब्रा वैली को जुरूर फोकस कीज़ें नुब्रा वैली इस तो वेरी ब्यूटिफुल वैली जहां पर सिर्फ नुब्रा वैली में आपको यह देखने के लिए मिलेंगे तो नुब्रा वैली में ही हमें यह देखने मिलते हैं और यह देखने मिलते हैं और यह देखने को मैं explore करने की पूरी कोशिश करूंगी found over single hump एक single hump भी है over single hump लेकिन सबसे कोर जो attraction है वो यही camel से और साथ ही साथ ही नुब्रा वैली में है अगर कोई भी लद्दाक जाए in future कभी भी plan पर plan जरूर कीज़े लद्दाक जाने का प्लान जरूर कीज़े आप ले लद्दाक जाने का क्योंकि इससे अच्छी जगह मुझे लगता है जिसको अपनी जिंदगी में मतलब जो कहता है ना life में इतना busy schedule है इस busy schedule में हमें लद्दाक को explore करना चाहिए क्योंकि कई चीज़े ऐसी है इंडिया is full of diversity मतलब diverse destinations है हम abroad जाते हैं ठीक है हम abroad भी चीज़ों को explore करते हैं तो same thing with the why not इंडिया ऐसी कई जगह हैं जो सबसे सुन्दर जगह हैं जो इंडिया को सुन्दर बनाते हैं let's explore India also तो जो भी लोग हैं जिनका विजन है कि नहीं आर इस जगह पर जाना तो इस जगह पर जाएए इन चीज़ों को relish कीज़ें यहां की जो main cuisine है that is called thukpa Chinese dish है Chinese noodles का एक soup ball है तो थukpa को भी try कीज़ें जो यहां का थukpa जो होता है जिसे कईयोंने पिया भी होगा यह तुकपा एक cuisine है ठीक है मैं यहीं पर बता रहते हूं यहां पर cuisine को जुरू ट्राय कीज़ें इनका cuisine है thukpa यह special dish है what is as that Chinese this is called as a Chinese dish it's just a soup bowl of manchao पीते है manchao soups पीते है वैसे यह थukpa यह थुकपा यह थुकपा जो है एक medicine का काम करता है क्योंकि इतना warm होता है यह प्यार जिसे इसमें garlic वगरा जो भी बनता है उसका बना होता है लेकिन यह आपको थंड से properly बचाते है next रहता है maximum number of festivals Ladakh is the valley of festivals ऐसा कोई दिन नहीं होता जिस दिन यहां पर festival ऐसे दो महीनों को बद यहां पर एक festival मनना ही है जैसे लाहॉल में मनता है आपका लॉसर festival new year festival Ladakh festival जो की हाली में हुआ था है में सेश्यू festival सिंदू धर्शन फेस्टिवल तो लोग जो है यहां पर प्रॉपली रेलिश करते है लद्दाख में जाकर लोग जो है इन चीजों को प्रॉपली रेलिश करते हैं तो यहां पर जब भी लद्दाख जाओ तो ऐसा नहीं है कि आप जब जाओगे उस दिन आ जाता है जैसे आप गाड़ी चलाते हैं तो हम एक्सलरेटर के थ्रू चलाते हैं लेकिन एक ऐसी जगह है एक छोटा सा स्ट्रेच अप 30 किलोमेटर जहां पर आपकी स्पीड जो है उस पर आपकी इसको बोलते ग्रैविटी हिल में क्या है कि यह कहा जाता है कि यहां पर इसको चाहिए आप इसको चाहिए लगाओ या इगनाइट करो कुछ पर नहींगे अपने आप चलेगी कई लोगों का माने किसी ने कहा है यह मैगनेटिक हील है क्योंकि यह आसपास जो हैं माउंटेंस की रोकियश फॉर्म जो वहां के लोग हैं कहते हैं यह लोगों की अव मैगनेटिक हील यह तो वहीं पर पता चलेगा कि यह रोड अलाइनमेंट इस तरह से कि अपने आप गाड़ी चाहिए कहीं की अपधान है बट जो भी जाएगा वो जब इस चीज को फील करेगा बट वेलकम तो मैगनेटिक हील बिकॉस दगाड़ी और कार इससल्फ ड्राइ करती है तो यह तो कहां पर है लेक कारगील और शेनागर आपको पता है कि इस पॉंडरी के साथ साथ हमारी कारगील भी जुड़ी है ठीक है पाकिस्तान उकुपाइड कश्मीर में तो यह सारी चीज़ें जो है इट गिफ इल्यूजन की जितनी भी काज है आप इस मैगनेट हुआ है वहां से आपकी गाड़ी कैसे चलते है जो भी लड़ाग यह उसने यह चीज़ फील जुरूर की होगी नेक्स रिच कल्चर हिस्ट्री और रॉयल पैलेस अब लड़ाग में क्या है लड़ाग का एक रॉयल पैलेस भी है जिसको ले पैलेस कहते है ठीक है यह सबसे स इसको किसने बनाया है किंग सेने नाम गयाल इसने बनाया है कब बनाया है 17 सेंचुरी में यह है आपका ले पैलेस यह क्या है यह जो पैलेस है इस लाइक म्यूजियूम जहां पर ओर्नामेंट्स को रखा गया है क्राउंस को रखा गया है ड्रेस को डिफरन डिफरन चीज़ को रखा गया है इस पैलस की बात को जैसे ले लटाग को छट कहा जाता है अर्थ की प्रित्फी की छट कौन सी यह लटाक? वैसे ही लटाकMom की छट इसको कहा जाता है इस ले ले पैलस को क्योंकि यह कितने चाई-बेर 건 На if all nine रूफ ओफ लदाक लदाक की छट है ले पैलेस और जब की इंडिया की या अर्थ की छट कौन सी है ले लदाक तो सबसे पहली चीजे हमने क्या के एक्स्प्लोर किया है अभी तक हमने थोड़ा सा रिवाइस कर ले तो हमने सबसे पहले बेले ब्रिच सबसे उंचा देन इरिया रिंग डाम देन उसके बाद हमने ट्विन हम्ड कैमल देखें फिर आपका मैगनेटिक हिल देखी है और इसके बाद रॉयल पैलिस देखें तो यह सारी चीजे जो भी लदाक जाता है यह चीजें लदाक को एक नई डेस्टिनेशन और एक नया फैसिनेटिंग इसके नई है प्रोफिटेख लचे और जाने से पहले के आपके जाने से पहले आपके पास वह सारी चीज होनी किया आपको वहां कुछ निए ऍलएगा आप अपका अपका बेडिंग प्रॉपर होनी जाए अपना जैसे बोलता है बेड बैग होता है वो लेकर जाए खाने का समान लेकर जाए प्रॉपली तियार कीजे अपने आपको और लगदाख के एक्सप्लोर जो करें अगर यहां पर जाकर बाइक राइड नहीं ली तो कोई मज़ा नहीं है यहां पर एडवेंचर्स हैं बाइक राइड है कार राइड है इन राइड को भी जुरूर ले तिया है सबसे जादा मज़ा तो यहां पर बाइक राइड का होता है और आपको पता है कि लगदाख में जब तक हैं जहां की शुटिंग भी हुई है now a desert which is the home of over 225 species of the world यहां पर यहां पर यह एक ऐसी डेज a desert means thandy desert ay cold desert जैसे hot deserts a हारा है कल्माहरी है thar desert यह को भी deserts तो यह सारी जू जुती भी deserts a गरम है लेकिन सबसे ठंडी desert लगदाख है लगदाख को cold desert भी बोला जाता है कि यह किस अरिया में आता है यह जहांसकर वहली है that is the transhimmolian area यह यानि इल्पाइन zone बेहां यहां पे बरफ भी होती है तो यहां पर टेंपरेचर जो है एक्स्ट्रीमली लो टेंपरेचर तो जो भी लद्दाग जाए सबसे पहले अपने आपको अच्छे वाम अप कपड़े लेकर जाए ठीक है तो इधर जो है वेजिटेशन बहुत कम है लिस वेजिटेशन है और यह लेकि लद्दाग एक ऐसा एरिया जहां पर ग्रीनरी कम डेजर जाए ब्राउन एरिया राफ्ड है तीक है यहां पर आपको कोई प्लांट नहीं मिलेगा तो यह जो लद्दाग एरिया एवन अगर यह डेजर भी है पर फिर भी यहां पर हमें बर्द की ब्यूटिफल स्पी इंद ब्रेट हिमालया तीक है तेमपरेचर इस बेरिया लोग तो वेनवर विव यह जाएगा जो भी जाएगा जो भी इस जगहां को एक्सप्लोर करेगा तो सबसे पहले एपने कपडे अपने गरम हॉट जिसको बोल से वर्म फप लेकर जाए लेकर जाएए लेस्टेशन ह होने के बाद भी यहां पर beautiful species जो है 225 species of birds beautiful birds यहां पर मिलते हैं और यहां पर क्या है that is the charm यह जो है इन birds को देकर एक beautify और जिसको charm मिलता है तो सो जो भी जाए लदाख जो जाए भई on the सो मौररी लेक at Korzak where the altitude is 4600 meters you will be witness to the highest fields in the world सबसे important चीज किया है वैसे तो यहां पर पहाड नहीं है यहां सोरी पहाड़ी areas यहां पर कोई vegetation लेकिन सो मरारी रेक के पास जो है आपको fields मिलेंगी खेत मिलेंगे जहां पर लोगों ने कुछ लगाया हुआ है तो सबसे important चीज किया है कि जब आप सो मरारी लेक के पास जाते है तो यहां पर सबसे मेगनिफी साइब साइब से हाइब की यहां पर हाइच फील्स सबसें उंची खेत जो है अग्री कल्चर पॉंट ऑफ यू से हमें सो मरारी लेक के पास बिलते हैं ठीक है नेक्स्ट मोस्ट विजिटेड ब्लू मिस्टिफाइंग हाइस्ट ग्रास लेंड इस इस दे ग्रास लेंड एरिया तो इसको बोलते हैं पैंक सौंग लेक यह अपको पता है संग भी बोलते हैं यह पैंक सौंग छेख है पैंगां सौरी में बचन को को सबसे नोची कौन सी है पैंगॉंग लेक है वैसे इंडिया की सबसे बड़ी लेक कौन सी है सॉल्ट लेक इस सांबर लेक इन राजस्थान पट यह इस अंडो हिरेक अंदर से बनी हुई है और यह जो है कितनी हाइट पे है 4350 इतनी लंबी है 162 मिटर सबसे इंपोर्टन 70% is in China and 30% इंडिया का पार्ट है 70% चाइना में आती है 30% सबसे इंपोर्टन पार्ट को यह कि यह पैंगॉंग लेक is the border between China and India चाइना में 70% आती है और इंडिया में 30% यह सॉल्ट लेक है यह फ्रीज रह जाती है बट एक और चीज़ है इस लेक आपके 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 आपकेश आपके आपके आ कहा जाता है colorful sites है free sardyon के time पे ये freeze जाया अभी जाने का कोई पाइदा नहीं आप इसको explore कर सकते जुलाइ अगर September in a इस टाइम पर इसले लद्दा को जुरूर explore करें home to strong self सबसे important चीज यहां की जो females and that is self empowered क्यों क्यों क्योंकि ये kung fu सीखती है कुंफू इसले सिखते हैं क्योंकि ये दुरुपा site से आती है या दुरुपा केते हैं 25 साल की यह पच्चिस साल से ही यहां पर जो है kung fu की practice होते हैं जो की दुरुपा ननरीज है दुरुपा फैली सो या दुरुपा को follow करते हैं और यह क्या है यह नहीं है कि यहां की females अपने करते हैं that is the karate to protect herself और इसमें जो है वो लोगों को भी encourage करते हैं और जितनी नन्स होती है उनको भी encourage किया जाता है और इसके लिए जो है यह मॉंक्स इनको सिखाते हैं यह जो lifestyle and kung fu वाला इसको BBC ने भी as a documentary file कवर किया है तो सबसे इंपोर्टन चीज यहां पर जो women that is self-empowered क्यो कि डुपा से related है और यहां पर जो women's है यह आपको activated है मतला प्रॉपल ही आपको kung fu सिखा सकती है ठीक है next आता है आपका touch the clouds with your bare hands एक ऐसी जगह जहां से आप ऐसी उंचाई वाली जगह जैसे ऐसे लगता है कि आप वहां से बादलों को touch कर सकते हो मतलब वहां से बादल जो है लैंड को touch कर सकते हैं आप अपने हाथों से भी कर सकते हैं यह जो है northern most state of India है ठीक है ले लद्दाक is the highest plateau ठीक है यहां पे कौन सी वैली को कुन्लून रेंजिस फ्रम हिमालिया स्टो कुन्लून रेंजिस जो हैं यहां पे आप उनको टेजिस इस एरिया में जाकर एक ऐसी पह जाकर फ्रम हिमालिया स्टो कि एक ऐसा पार्ट है दिस इस था हाइस पार्ट जो कि जम्मु एन कश्वी के पास में लगता है और यह पार्ट जो है यह कुन्लून रेंजिस को touch करता है यहां से आप यह क्योंकि हाइस प्लेस इसको रूफ आप अर्थ भी कह सकते हैं यहां से एक ऐसी जगह जहां पर हम जाकर बादलों को भी आ क्योंकि आपको पता है इसका है कितना उंच है पर इसी उंची जगह जहां पर हमें ऐसे लगता है कि हम बादलों को touch कर सकते हैं best chance for the road trip road trip खर्दूंगला top सबसे highest motorable roads के लिए कहा क्या कहा जाता था पहले खर्दूंगला पास is the highest motorable road to explore with the bikes बाइक के जब आप खर्दूंगला पास के पास आ जाओ तो उससे आपका बाइक जिसको बोल सकते हैं कि आप प्रॉपली बाइक से जा सकते हैं जो आपको पैंगॉंग लेक और यह जो खर्दूंगला पास है यह पैंगॉंग लेक और ले सप्टेमबर और वस्ट सप्टेमबर में इसको ले और पैंगॉंग लेक को ही जोड़ा है यह जो है किसके लड़ा के MP ठीक है लड़ा के जो MP है आपको बता है लड़ा की यूनियन टरिट्रिट्रियल लिफ्टिन गुवारनर कौन है इनके आर के माथूर ठीक है तो यहां पर लड़ाफ में जो यह हाइस एक हाइस मोटरेबल रोड बनाई गही है अभी इस कंस्ट्रक्शन चल रही है और यह कौन कर रहा है बॉर्डर री ओर्गनाइजेशन ठीक है रोड ओर्गनाइजेशन तो यह जिन्नोंने अहाली में अब कनेक्ट किया है व पास नहीं है हाइस इस कालड केला पास यह कौन सा है केला पास इस दा हाइस मोटरेबल रोड जो की कंस्ट्रक्ट की जा रही है और यह हाइस मोटरेबल रोड क्या है जो ले और पैंगॉंग लेक को भी कनेक्ट करेगी यह बनी है अब अब खरदुंगला पास नहीं है तो म most important point क्योंकि अभी तक जितने लोग हैं वो खरदुंगला पास को ही जानते हैं most of all जानते होंगी लेकिन अब बना है केला पास जो की highest motorable road है तो खरदुंगला टॉप जो है इस पर यहां पर लिखे है अब यह जब कंस्ट्रक्ट हो जाएगा केला पास तो वहां से जाएंगे तो यह motorable road यार best chance for the road trip by the खरदुंगला पास या खरदुंगला नहीं तो खरदुंगला से भी जा सकते हैं पर केला पास भी बनेगा ठीक है वही अब ट्रेक करना है तो जैनवरी क्योंकि सबसे ज्यादा बरफ तभी पड़ी होती है तो यह जो जगह है इसको कहते है चादर ट्रेक चादर ट्रेक जो कि जहांसी जगह है फ्रोजन लेक फ्रोजन लेक है या फ्रोजन पार्ट है लेका ठीक है यह कब शुरू होती है या तो दि जो है लोग ट्रेक कर सते क्योंकि यह रीव का बना है और यहां यह बैच इसको ट्रैक करने के लिए बैच चलते हैं तिल फैबरी तो दिसेंबर के आंत से लेकर फैबरी के आंतक और यह सबसे हार्डेस्ट है आज तक का यह सबसे हार्डेस्ट है तेन हार्डेस्ट ट्रैक से ह हम एक दिन इसको भी डिसकर्फर करेंगे फर्स ये हार्डस्ट वन इस पर आज तक लोगों का सपना है कि हम यहां पर जाए जो इस ने भी इसको ट्रेक किया है that is very difficult तो लोगों का सपना है इसको ट्रैक करने के लिए, तो जितना भी है, यह सबसे टुफस ट्रैक माना जाता है, टॉप 10 में से, ठीक है, नेक्स्ट, एक सबसे इंपोर्टन, अब आता है एक शॉकिंग एपक्ट, सबसे शॉकिंग चीज लद्दाक की क्या है, जैसे ट्रैक मैंन सबसे सर्प्राइजिंग भी बोल सकते हैं इसको, तो सर्प्राइजिंग एफेक्ट क्या है आपका सर्प्राइजिंग, सर्प्राइजिंग एफेक्ट क्या है, यहां का कैलेंडर, जैसे हमारे कैलेंडर में 12 मंद्स होते हैं, इनके कैलेंडर में 12 मंद्स होते हैं, लेकिन हर यह जो है 30 days for two consecutive years एक्स्ट्रा मन्थ जो है यह जो इनका extra month add that is इनके लिए बहुत पवित्र है यह months जो है इनके months यह जो अपना calendar है यह किसके through देखते हैं यह names के through नहीं numbers count करते है 1 2 3 4 5 और इनके जो weeks है जैसे हमारा Sunday Monday चलता है इनका week इनके planets के हिसाब से चलता है जो इनको ग्रह दिखते हैं जैसे sun है moon है और 5 जो इनको ग्रह पांच दिखते हैं उनके basis पर यह अपने week days मनाते हैं कुछ अगर जो इनके लिए जो कहते हैं जो important days नहीं है इनको काट देते हैं जिस जिसको आप loser भी कहते हो तो सबसे important surprising fact कि इनका जो calendar as compared to वाकी calendar से बिल्कुल डिफरेंट है इस इस calendar की खास बात क्या है यह numbers के basis पे होता है यह planets के basis पे करते हैं और यह ऐसे लोग है अगर इनके लिए dates important नहीं है तो उनको calendar से काट दिया जाता है तो सबसे shocking effect तो यह है कि किस तरह से sun, planets, sun, moon इन सारे planets को देखा जाता है तो यह सारी चीज़े भी है आप आहां के calendar में देख सकते हैं यह हमारे इंडिया से बिल्कुल different calendar है that is called tipton calendar इसको क्या कहा जाता है tipton calendar ठीक है तो आज मेरा यह part था explore Ladakh I hope कि आपको अच्छा लगा है अगर कोई चीजे नहीं आप तो प्लीज वीडियो को like and share जूर करें और subscribe देखे इस Ladakh को लाने का मतलब क्या है कि आप नहीं चीजे जब भी कभी trip plan करते है तो Ladakh में ऐसी चीजों को explore कीजे लदाख के important points के देखे अभी Ladakh में हाली में highest mobile theater भी लगा है लदाख से अगर आपने देखा होगा तो Ladakh में festivals मे मनाया गया था जिसमें आपको पता है चैंक तॉंग वहां की जो गोट है उसकी कश्मीरी गोट उसको explore करने के लिए चैंक तॉंग फेस्टिवल भी मनाया गया हाली में information broadcasting minister भी यहां पे गेते जहां से उन्होंने वर्चुली speech भी दी तो यह सारी चीजे लदाख में चल रह जा रहा है तो why to waste time why to waste time चलिए हम भी हमें सिर्फ इतना पता नाचे लदाख में ऐसी क्या चीज़ें जो हम लदाख जाने के लिए इतने explore कर सेके तो आपके साथ यह share करना कि लदाख क्या है आपने देखा कई लोगों ने देखा हुआ तो इसमें लदाख को उन लोगों त अच्छे लगे और आपको चाहिए कि नहीं हम आप states को भी explore करें कि लोग जाते हैं कई बार लोग कई ऐसे लोग है जो जाई नहीं पाते तो वह ऐसी चीज़ों को feel कर सकते हैं तो उनके लिए भी है तो अगर आपको चैनल अच्छा लगा है और यह important information आपको interesting effects भी अच्छ रात का सेशन आठ वजे उसको जूर देखे क्योंकि उसमें मैं आपके साथ एक important discussion शेयर करने जा रही हूं तो उस चीज़ को भी देखे तो चलिए आज के लिए इतना ही मिलते हैं आपसे नेक संडे को एक नए टागेट के साथ तो चलिए बाबाए टेक्या एंड इंज्व decision